वक्त और अपने जब दोनों एक साथ चोट पहुचाते हैं, तो इनसान बाहर से ही नहीं, अंदर से भी तूट जाता है। आशा और विश्वास करना कभी गलत नहीं होते। बसे हम पर निर्भर करता है कि हमने किस से आशा की और किस पर विश्वास किया। दुख हमेशा पीछे देखता है, चिंता इधर उधर देखती है, लेकिन विश्वास हमेशा आगे ही देखता है। जिन्दगी में इतना कुछ बुरा हो चुका है कि अब कुछ बुरा भी हो जाए, तो बुरा नहीं लगता। अब डर सा लगता है उन लोगों से जो कहते हैं कि मेरा यकीन तो करो, मैं हमेशा आपके साथ हूँ। इसी की सला से रास्ते जरूर मिलते हैं, लेकिन मन्जिल तो खुद की महनत से ही मिलती है। आपका पास्ट आपके दिमाग में हैं और आपका भविश्य आपके हाथ में हैं। जैसे उबलते पानी में कभी परचाई नहीं दिखती, ठीक उसी तरह परिशान मन से भी समाधान नहीं दिखते, शान्त होकर देखिए, आपको आपकी सारी समस्याओं का हल मिलेगा। आलात सिखा देते हैं, बाते सुनना और सहना वरना हर शक्स अपने आप में बादशाह होता है। इंसान जब बड़ा बन जाता है, तो उन लोगों को ही छोटा समझने लगता है, जिनोंने मिलकर उसे बुलंदियों पर पहुचाया है। पता नहीं जन्दगी वापस मिलेगी या नहीं, इसलिए दुख में, गुसे में, नफरत में, नाराजगी में या किसी से जगडा करके इससे बरबाद ना करें, जन्दगी में आप हमेशा खुश रहिए और दूसरों को खुश रखिए। सच एक सरजरी की तरह होता है, थोड़ा दर्द देता है, लेकिन राहत मिलती है। जूट एक पेन किलर की तरह है, जो आपको थोड़ी देर के लिए राहत जरूर देता है, लेकिन उसके साइड एफेक्ट आपको सारी जिन्दगी जहलने पड़ते हैं। सफर छोटा ही सही, मगर यादकार होना चाहिए, और रंग काला ही सही, मगर वफादार होना चाहिए, चुगली की धार इतनी तेज होती है, जो खून के रिष्टों को भी काट कर रख देती है, कभी-कभी कुदरत जान भूच कर हमें मुश्किल हालातों में डालती है, ताकि उन लोगों के चहरों पर लगे नकाब हम देख सके, जिन पर हम आख मून करके भरोसा करते हैं, रिष्टे खून के नहीं होते, विश्वास के होते हैं, अगर विश्वास हो, तो पराय भी अपने हो जाते हैं, और अगर विश्वास नहो, तो अपने भी पराय बन जाते हैं अगर बुरे वक्त में कोई पास आकर ये कह दे कि चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ तो ये शब्द ही दवाई बन जाते हैं कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यूं कर रहा है इन सबसे आप जितना दूर रहोगे, उतना ही खुश रहोगे अपने खिलाफ बाते खामोशी से सुन लो, यकीन मानो, वक्त बहतरीन जवाब देगा दो पल के गुसे से प्यार भरा रिष्टा बिखर जाता है भोश तम आता है, जब वक्त निकल जाता है पैसा एक ऐसी चीज है कि अगर ये पास हो, तो पराये भी अपने हो जाते हैं और अगर ना हो, तो अपने भी पराये बन जाते हैं पैसों में बहुत गर्मी होती है, ये सबसे पहले आपके रिष्टों को जलाकर राख कर देते हैं जब किसी रिष्टे में जिद और अकड आ जाए तो ये दोनों जीत जाते हैं लेकिन बस रिष्टा हार जाता है पेम यदी पक्का हो तो जगड़े चाहे कितने भी हो लेकिन रिष्टा कभी नहीं तूटता जिन्दगी में गलत लोग ही अकसर सही सबक दे जाते हैं जब भी आपसे कोई चीज छिन जाए तो समझ जाओ कि वो कुदरत आपको पहले से कुछ बहतर देना चाहती है